Hello friends, welcome to my channel Akansha kitchen. तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ सर्दियों की बहुत ही स्पेशल थाली, जो कि मतलब बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन मैं यहाँ पर बनाकर तैयार करूँगी। इसके साथ आपको रायता, पराठे और सब्जी, चटनी सारा कॉम्बो मिलेगा। तो यहीं पर मैं सबसे पहले आटा लगा लेंगे palak ke parathe बनाने के लिए। तो उसके लिए मैंने आटा ले लिया है, उसमें डाल दिया आधा चम्मच अजवाइन, उसके बाद डाल देंगे नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, उसके बाद डाल देंगे लाल मिर्च पाउडर वन टेबल स्पून डाल दिया है मैंने। साथ में ही डाल देंगे कुटी हुई लाल मिर्च जो कि रेड चिली फ्लेक्स एक चम्मच, और साथ में ही डाल देंगे थोड़ा सा हरी धनिया पत्ती। तो इसके बाद हम डाल देंगे दो हरी मिर्च मैंने यहाँ पर बारीक काटी हैं, वो भी मैं आटे में डाल दूँगी। तो मतलब यहाँ पर हम मसाले वाले palak parathe बना रहे हैं, जिससे जो palak parathe बहुत ही टेस्टी बनेंगे। तो यहीं पर जो मैंने पालक कट किया है वो भी डाल दूँगी। तो पालक आप अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने इस तरीके से डाल लिया है, कम लगेगा थोड़ा सा मिक्स करने के बाद हम और थोड़ा सा ऐड कर सकते हैं। फिर इसको अच्छे से हमें मसालों को और पालक को आटे के साथ अच्छे से मिक्स कर लेना है। और अगर पालक हमें कम भी लग रहा है तो यहाँ पर हम अभी थोड़ा सा पालक और ऐड कर सकते हैं। तो अच्छे से मिक्स करने के बाद पालक हमारा काफ़ी है। तो उसके बाद हम थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इस आटे को गूंद लेंगे। तो हल्का हल्का पानी डालना है, आटे को हमें गूंदते जाना है, क्योंकि पालक भी जो है पानी छोड़ता है, तो इसलिए हमें आटा बहुत ज़्यादा नरम नहीं रखना, क्योंकि थोड़ी देर बाद पालक भी अपने आप को हम जैसे दस मिनट रेस्ट के लिए रखेंगे तो थोड़ा अपने आप भी पानी छोड़कर थोड़ा ढीला हो जाता है। उसके बाद हम इस तरीके से इसको हल्का हल्का पानी डालकर देखिए मैंने इस तरीके से सॉफ्ट आटा लगाकर तैयार कर लिया है, आपको दिख रहा होगा। तो धीरे धीरे अपने आप पानी छोड़ेगा तो ये थोड़ा सॉफ्ट और हो जाएगा। उसके बाद हम थोड़ा सा यहाँ पर देसी घी लिया है, आप कोई से भी ऑयल ले सकते हैं। उसके बाद अच्छे से इसको ऊपर से डालकर इस तरीके से मसल लीजिए। इससे जो पराठे हैं आपके बहुत ही सॉफ्ट और खस्ता बनेंगे इस तरीके से डालने से। फिर अच्छे से हमें घी को इस तरीके से पूरे आटे पर इस तरीके से लपेट लिया है। अब इस आटे को हम रेस्ट करने के लिए रख देंगे। जब तक हम रेस्ट करने देते हैं जब तक हम कर लेंगे सब्जी तैयार। तो जब तक हम इसको रेस्ट करने के लिए रख देते हैं साइड में पंद्रह मिनट के लिए, दस से पंद्रह मिनट के लिए अच्छे से सेट हो जाएगा, जब तक हमारी सब्जी भी तैयार हो जाएगी। तो अब यहाँ पर बना लेते हैं सब्जी। तो सब्जी बनाने के लिए यहाँ पर मैंने सारी सब्जियों को कट करके तैयार कर लिया है। तो यहाँ पर मैं gajar aloo matar ki sabzi बना रही हूँ। उसके लिए मैंने ले लिए आलू, साथ में ले लिया मैंने गाजर, और यहीं पर मैंने एक कटोरी ले ली है हरी मटर, और यहीं पर मैंने ले लिया है यहाँ पर अदरक लहसुन को इस तरीके से बारीक काट लिया है। साथ में ही मैंने ले लिया एक प्याज जिसको मैंने इस तरीके से बारीक कट कर लिया है। तो ये सारी चीज़ें मैंने gajar aloo matar बनाने के लिए ली हैं। तो अब चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर सब्ज़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर कढ़ाई रख दी है और उसमें मैंने चार चम्मच तेल डाल दिया है। तो यहाँ पर मैं सरसों के तेल का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप चाहें तो आप कोई सा भी कुकिंग ऑयल इस्तेमाल कर सकते हैं सब्ज़ी बनाने के लिए। इसको अच्छे से गर्म होने देंगे और जैसे ही ये गर्म होगा धुआं निकलने लगेगा तो यहाँ पर मैं डाल दूँगी वन थर्ड टेबल स्पून जीरा।
और साथ में ही जो हमने अदरक और लहसुन कट के रखे थे वो भी हम डाल देंगे और अच्छे से इनको भून लेंगे। अगर हम इन्हें बाद में डालते हैं थोड़ा जो कच्चेपन की स्मेल होती है लहसुन की वो आती है। तो अगर हम इस तरीके से अच्छे से भून लेते हैं ना तो वो लहसुन वाली जो स्मेल होती है वो हमारी सब्ज़ी में बिल्कुल भी नहीं आएगी। उसके बाद मैं यहाँ पर जो प्याज कट करी है वो भी डाल दूँगी और इसको अच्छे से हम भून लेंगे जब तक कि हल्की सी गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाती, जब तक हम प्याज को इसी तरीके से चलाते हुए भून लेंगे। अब यहाँ पर आप देखेंगे प्याज का हल्का सा कलर चेंज हो गया है, गोल्डन ब्राउन हो चुकी है। तो यहीं पर हम डाल देंगे हरी मिर्च जो हमने कट करके रखी थी वो भी हम डाल लेंगे और अच्छे से हल्का सा और भून लेंगे प्याज को। थोड़ा सा और भूनने के बाद यहाँ पर क्या हुआ था कि मतलब मेरी जो वीडियो है वो थोड़ा सा अटक गई थी, तो यहाँ पर मैंने उसके बाद ज़्यादा कुछ भी नहीं डाला है, बस थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाला था और उसमें साथ हमने जो सब्जियाँ थी गाजर आलू मटर वो इसमें डाल दिए हैं हल्दी डालने के बाद। और बाकी अभी मैंने कोई मसाले नमक कुछ ऐड नहीं किया है, सिर्फ हल्दी डाली है यहाँ पर। तो यहाँ पर ये वीडियो थोड़ा नहीं मतलब शूट हो पाई थी सब्ज़ी डालने की, तो वो मैं बता दिया है कि हल्दी डालकर सिर्फ मैंने यहाँ पर सब्ज़ी ऐड करी है। और यहाँ पर इसको अब हमें पकने देंगे, मसाले हम लास्ट में ऐड करेंगे, उससे ही जो टेस्ट है ना सब्ज़ी का बहुत अच्छा आता है। पहले हम सब्जियों को अच्छे से पका लेंगे। तो यहाँ पर मैं अब इसको ढक देती हूँ और ढकने के बाद हम इसको छोड़ देंगे मीडियम गैस पर, लो लो टू मीडियम पर, और इसको अच्छे से सब्जियों को पकने देंगे। पानी यहाँ पर नहीं ऐड करना है, ये अपने पानी से ही सब्जी अपनी पानी छोड़ती है उससे ये पक जाएगी। तो यहाँ पर देखिए थोड़ा टाइम हो गया है सब्जी को पकते हुए, तो यहाँ पर मैं एक बार हटाकर इसको चेक कर लेती हूँ। तो यहाँ पर हमें पानी की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि ये अपने आप अपना पानी छोड़कर सब्ज़ी अपने आप गल जाएगी। तो यहाँ पर हल्का सा आलू मैंने देखा है तो सब्ज़ी बहुत अच्छे से हमारी कुक हो गई है। तो यहीं पर हमारी जो टाइम आ गया है वो आ गया है मसाले इसमें डालने का, जिससे कि मसाले भी थोड़ी देर अच्छे से सब्जियों के साथ भुन जाएँ। तो यहीं पर मैंने एक टमाटर कट करके रखा था वो भी मैं यहाँ पर ऐड कर दूँगी। साथ में ही यहाँ पर डाल दूँगी वन थर्ड टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर, साथ में एक चम्मच भरकर डाल देंगे धनिया पाउडर और उसके बाद यहीं पर डाल दूँगी मैं जीरा पाउडर। तो वन फोर टेबल स्पून मैंने यहाँ पर जीरा पाउडर डाला है। साथ में मैं डालूँगी कश्मीरी लाल मिर्च वन फोर टेबल स्पून, जिससे कि सब्जी का कलर है बहुत ही अच्छा आता है। साथ में ही डाल देंगे नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग और उसके बाद इन मसालों को भी हम सब्जी के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मसालों को भी ना हमें अच्छे से भुनने देना है। तो इसको अभी हमें थोड़ी देर गैस पर इसी तरीके से, आपको ढकना नहीं है सब्जी को, इसी तरीके से आप भुनने देंगे मीडियम गैस पर चलाते हुए। और मसाले जब तक हमारे अच्छे से भुन नहीं जाते हैं। सब्जी हमारी पहले से ही पकी हुई है, बस हल्का सा हमें मसालों को ही भूनना है यहाँ पर। तो सब्जी देखिए मसाले भी हमारे अच्छे से भुन चुके हैं और सब्जी भी हमारी पक चुकी है, तो हमारी सब्जी भी बिल्कुल रेडी है। तो यहाँ पर हम डाल देंगे वन थर्ड टेबल स्पून गरम मसाला, जिससे कि अच्छी सी खुशबू आ जाए हमारी सब्जी में। तो यहीं पर आप गैस की फ्लेम को बंद कर दें और यहीं पर आप इसमें ऐड कर देंगे धनिया पत्ती। यहाँ पर मैंने फ्रेश धनिया कट करके रखा है वो मैं यहाँ पर डाल दूँगी।
धनिए से क्या है, सब्ज़ी का जो कलर है, टेक्सचर है और खाने में जो सब्ज़ी की खुशबू है बहुत ही अच्छी हो जाती है। और साथ में ही डाल दी है थोड़ी सी हरी मिर्च। मैं कोई भी सब्ज़ी हो सूखी ड्राई, मैं सबसे मतलब पहले ही मैंने हरी मिर्च ऐड करी थी, मगर बाद में ही मैं हरी मिर्च थोड़ी सी डालती हूँ। उससे क्या है, जो खुशबू है ना बहुत अच्छी आती है सब्ज़ी में। आप ट्राई ज़रूर करिएगा ऊपर से जो हरी मिर्च डालने का। उसके बाद देखिए सब्ज़ी हमारी बिल्कुल रेडी है, कलर कितना अच्छा आया है, तो बिल्कुल बढ़िया सब्ज़ी हमारी बिल्कुल बनकर तैयार है। तो यहाँ पर हम तुस्के वाला रायता तैयार कर लेते हैं बथुए का। तो यहीं पर मैंने उसके लिए ली है दो कप दही, और दो कप दही में मैं डाल दूँगी दो चम्मच बथुआ। तो बथुआ जो है मैंने उबाल कर, बथुआ की पत्ती को साफ़ करके उसको उबाल कर उसको मैंने पीस कर ले लिया है यहाँ पर, और दो चम्मच मैं यहाँ पर बथुए का ऐड कर दूँगी। उसके बाद बथुए को हम दही के साथ अच्छे से इस तरीके से चलाते हुए मिक्स कर लेंगे, जैसे जो बथुआ है दही के साथ अच्छे से मिक्स हो जाए। तो इस तरीके से हमें चलाते जाना है और इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो बथुआ आप इसी तरीके से उबाल के रख लें, और आपको जब भी रायता बनाना है बथुए का, आप फ्रिज में से निकालें, दो चम्मच बथुआ डालें और आपका रायता बिल्कुल तैयार हो जाएगा। और यहीं पर हम डाल देंगे पानी। तो यहाँ पर मैं दो ग्लास पानी डालूँगी। तो यहाँ पर हम धुसके वाला रायता बना रहे हैं, जो कि बहुत ही बढ़िया बनकर हमारा तैयार होगा। इस तरीके के कॉम्बो के साथ तो रायता मतलब बहुत ही अच्छा लगता है पराठे और सब्जी के साथ। तो उसके बाद हमारे अच्छे से पानी को मिक्स करने के बाद यहाँ पर हम थोड़े मसाले ऐड करेंगे। मसाले हम ज़्यादा नहीं डालेंगे, तो सिंपल हम डालेंगे वन थर्ड टेबल स्पून मैंने जीरा पाउडर डाला है, और यहीं पर थोड़ा सा डाल दिया लाल मिर्च पाउडर, और यहीं पर डाल देंगे हम काला नमक। अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। काले नमक से ही रायते का जो टेस्ट है ना वो बहुत ही अच्छा आता है, और जीरा भुना हुआ जीरा पाउडर डालने से भी जो आपके रायते में बहुत ही अच्छी खुशबू आती है और बहुत ही अच्छा टेस्ट आ जाता है। उसके बाद हम देखिए अब इसमें तड़का लगाएंगे धुसके वाला। तो यहीं पर मैं यहाँ पर ले लूँगी सरसों का तेल। सरसों के तेल में ही यहाँ पर हम जो धुसके वाला रायता है बथुए का वो बनाकर तैयार करेंगे। तो यहाँ पर एक चम्मच मैंने सरसों का तेल डाल लिया है। उसको अच्छे से जब तक ये बहुत अच्छे से गर्म नहीं हो जाता, बहुत अच्छे से धुआँ नहीं छोड़ता, जब तक हम इसको गर्म करेंगे। तो आप देखेंगे बहुत अच्छे से ये धुआँ छोड़ रहा है, बहुत अच्छे से गर्म हो चुका है हमारा। तो यहीं पर अब डाल देते हैं हींग। तो यहाँ पर मैंने दो पिंच हींग ली है जो कि मैं इसमें डाल दूँगी। उसके बाद डाल देंगे जीरा। तो यहाँ पर वन थर्ड टेबल स्पून मैंने साबुत जीरा डाल दिया है। और अब हम इसको अच्छे से भुनने देंगे, तड़कने देंगे, क्योंकि जो हींग और जीरे की अच्छी सी खुशबू है वो हमारे रायते में आनी चाहिए। उसके बाद हम इस तरीके से गैस की फ्लेम को तेज़ करेंगे और फिर इस तरीके से बंद कर देंगे। तो ये मतलब इस तरीके से हो जाएगा ना, तब हमारा धुसके वाला रायता बनकर तैयार होगा। बहुत ही टेस्टी है। यहाँ पर इस तरीके से रायते में डालकर हमें इस तरीके से ढक दिया है, जैसे कि जो छींटे हैं जो वो है वो बाहर ना आए, तो इसलिए मैंने इसको तुरंत ही रख दिया था। और उसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर बहुत ही बढ़िया धुसके वाला रायता बनकर बिल्कुल तैयार है बथुए का। और सर्दियों में वैसे ही बथुआ बहुत फ़ायदेमंद होता है और साथ में ही मतलब बहुत गर्म होता है तो रायता नुकसान भी नहीं करता। या आप इस तरीके से बनाकर तैयार कर सकते हैं।
तो बहुत ही टेस्टी लगता है। तो यहाँ पर अब हमारा रायता बन लिया है तो वो हमने साइड में रख दिया है। तो यहाँ पर हमारा आटा भी अच्छे से सेट हो गया है, सब्ज़ी तैयार है, रायता तैयार है। तो यहाँ पर हम पराठे बना लेते हैं। तो यहाँ पर जो आटा तैयार किया था उसके ही हम palak ke parathe बनाकर तैयार करेंगे। तो यहाँ पर हम इस तरीके से थोड़ा सा मतलब दो जो है लोई ले लेंगे, जितना भी आप पराठा बनाना चाहते हैं, मोटा पतला। मगर पराठे जो हैं बथुए के, मैं बता दूँ कि पतले ही अच्छे लगते हैं। कोई सा भी पराठा हो अगर आप पतले बनाएंगे तो वो ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। उसके बाद हमने इस तरीके लोई तोड़ी और थोड़ा सा हम इस तरीके से आटे के पलोथन में इसको इस तरीके से लपेट कर और हम इस तरीके से इसको बेल लेंगे। तो हमें इस तरीके से इसको गोल शेप में ही बेल लेना है। तो गोल शेप में तो सभी बनाते हैं, सबको आता ही है। तो मैं यहाँ पर गोल शेप से थोड़ा डिफरेंट बनाऊंगी, चौकोर बनाऊंगी, तो वो मैं आपको बता देती हूँ। तो इस तरीके से मैंने देसी घी लगा लिया है पराठे पर और फिर इस तरीके से इसको एक के ऊपर एक जैसे मैं फ़ोल्ड कर रही हूँ इस तरीके से फ़ोल्ड कर लेना है और दोनों साइड से इस तरीके से घी लगा के फोल्ड करें। इस तरीके से ना बहुत ही अच्छा लेयर वाला पराठा बनता है और मतलब जो घी लगाने से जो क्या है ना, पराठा बहुत खस्ता और बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही खाने में टेस्टी लगता है। तो आप इस तरीके से ट्राई कर सकते हैं और गोल बनाना चाहते हैं तो वो भी बना सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। मगर ऐसा क्या है, बहुत ही टेस्टी लगते हैं इस तरीके के पराठे अगर आप बनाएंगे तो। और इस तरीके से हमें इसको चौकोर इस तरीके से बेल लेना है चारों साइड से उलटते पलटते करते हुए। तो हमारा पराठा बिल्कुल रेडी है सेकने के लिए। तो अब हम इसको डाल देंगे तवे पर। यहाँ पर तवा जो है मैंने पहले ही गर्म कर लिया था पैन पराठे के लिए। तो अच्छे से हम पहले घी लगा देंगे पराठा डालने से पहले, जैसे जो पराठा है नीचे वाली जो लेयर है वो बहुत अच्छे से हमारी जो है वो सेक जाए और बहुत अच्छा सा कलर उसमें आ जाए। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर घी लगा दिया है। अब इसको उलटते पलटते हम अच्छे से इसमें ऊपर जब तक वो आ जाते हैं उसके बाद हम यहाँ पर घी लगाएंगे। तो आप देखेंगे दोनों तरफ से अच्छे से ये थोड़ा सा हमारा आपको दिख रहा होगा वो हो चुका है कुक। तो उसके बाद हम लगा देंगे घी। तो हम मैं यहाँ पर देसी घी लगा रही हूँ पराठे में। पराठे देसी घी से ही मज़ा आता है, बट अगर आप कोई सा भी ऑयल कुछ भी यूज़ करना चाहते हैं वो आप कर सकते हैं। और अच्छे से दोनों साइड देखिए उलटते पुलटते हमें पराठों पर घी लगाकर और दोनों साइड से अच्छे से क्रिस्पी होने तक हमें इसको सेक लेना है। तो आप देखेंगे कितना टेस्टी हमारा पराठा लग रहा है, एकदम क्रिस्पी। हम यहाँ पर इसको बनाकर तैयार करेंगे क्रिस्पी और सॉफ्ट। और देखिए यहाँ पर हमारा जो पराठा है बिल्कुल तैयार हो गया है पालक का। तो यहाँ पर मैं इसको एक प्लेट में निकाल देती हूँ और जो हमने और पराठे बनाकर तैयार किए हैं, बेल कर रख लिए हैं, उसको भी मैं यहाँ पर इस तरीके से सेक लूँगी। तो यहाँ पर देखिए मैंने दूसरा पराठा भी इसी तरीके से सेक लिया है घी लगाकर। तो ये भी हमारा बनकर बिल्कुल तैयार है। तो यहाँ पर अब हम प्लेट लगा लेते हैं क्योंकि हमारी सारी चीज़ें ऑलमोस्ट तैयार हो चुकी हैं। तो यहाँ पर चटनी मैंने बताई है, चटनी नॉर्मली जैसे घर पे हरे धनिया की चटनी होती है वही यहाँ पर मैं सर्व कर रही हूँ, तो आप वही कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने इसकी रेसिपी नहीं दी है। और यहाँ पर मैं चटनी भी सर्व कर लूँगी। सब्जी मैंने gajar aloo matar की जो बनाकर तैयार की थी वो रख ली है। साथ में जो दूसरे वाला bathua ka raita बनाया था वो मैं यहाँ पर रख लूँगी। और जो पराठे बनाकर हमने पालक के सॉफ्ट पराठे बनाकर तैयार किए थे वो भी यहाँ पर रख लूँगी। तो यहीं पर जो हमारे जो थाली है ये पूरा मतलब सर्दियों का बहुत ही अच्छा कॉम्बो है, तो जो कि आप बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करें इस थाली को। पसंद आती है मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। Thank.